राजस्थान विधानसभा चुनाव की 200 में से एक सौ निन्यानवे सीटों पर वोटों की गिनती 3 दिसंबर को होगी। इससे पहले भारतीय जनता पार्टी के राज्यसभा सदस्य किरोड़ी लाल मीणा ने शुक्रवार को दावा किया है कि विधानसभा चुनाव में जीतने वाले कांग्रेस उम्मीदवारों के लिए बेंगलुरु के दो रिजॉर्ट बुक किए गए हैं। कांग्रेस के सभी विजयी उम्मीदवारों को वहां लेकर जाया जाएगा। उन्होंने आरोप लगाया है कि कांग्रेस के विधायकों की खरीद फरोख्त करने की आदत है और इसी के चलते वह यह प्रयास कर रहे हैं। राजस्थान में आंदोलन के नाम पर मशहूर किरोड़ी लाल मीणा का यह बयान फिलहाल सुर्खियों में बना हुआ है। उन्होंने कहा है कि मैंने पुष्टि कर ली है और यह सही है कि बेंगलुरु में दो रिसोर्ट बुक कराए गए हैं और वह उनको वहां इकट्ठा करेंगे। उनकी आदत हार्श ट्रेडिंग की है और यह जरूर करेंगे। भाजपा सांसद ने कहा है कि विधानसभा चुनाव को लेकर आए एग्जिट पोल में एक रूपता नहीं है, क्योंकि कोई भाजपा को बहुमत दे रहा है तो कोई इसे कम दिखा रहे हैं। BJP सांसद किरोड़ी लाल मीणा ने कहा है कि मुख्यमंत्री अशोक गहलोत ने पहले भी जनता के पैसों को पानी की तरह बहाया है। विधायकों को पहले भी अलग अलग होटल के कमरों में बड़ाबंदी करके रखा गया और लाखों करोड़ों रुपए उन पर खर्च किए गए हैं। यह सब वह पैसे हैं जो जनता की कमाई के हैं, जिन्हें सीएम अशोक गहलोत ने अपनी सरकार बचाने के लिए खर्च किया। मुझे करीबी लोगों से जानकारी मिली है कि निर्दलीय और कांग्रेस विधायकों को राजस्थान से बाहर भेजने की तैयारी मुख्यमंत्री अशोक गहलोत कर रहे हैं। चुनाव परिणाम आने के साथ ही यह विधायकों को बेंगलुरु भेजने की कोशिश करेंगे। इसी के चलते बेंगलुरु में दो रिजॉर्ट बुक किए गए हैं। राज्यसभा सदस्य किरोड़ी लाल मीणा ने कहा, मैं खुद पूर्वी राजस्थान से चुनाव लड़ा हूं, जहां जयपुर की घाट की घूनी से लेकर भरतपुर और धौलपुर तक 28 सीटें हैं। उनमें से 22 मैं घूम चुका हूं और मैं बड़े विश्वास के साथ कह रहा हूं कि अब की बार समीकरण भाजपा के पक्ष में है। समीकरणों की दृष्टि से जो मैंने अंडर करेंट देखा वो भाजपा के पक्ष में ही है। जहां 2018 में मात्र एक सीट आई थी, वहीं इस बार 20 सीटें आ रही हैं और मैं बड़े विश्वास के साथ कह रहा हूं कि भाजपा को राजस्थान में 120 से ज्यादा सीटें मिलेंगी।